हेलो फ्रेंट्स वालकम टॉ माई चानल फ्रेंट्स आज मैं अपने टिप्स के वीडियो लेकि आ चुके हूं अक्सर अपने देखा होगा कि जब भी हम कुकर में दाल बनाते हैं तो अक्सर इस तरह से कुकर के उपर से जाग और हल्दी वेगरा निकल जाती है जिसे हमारे काम नहीं सकते हैं तो उसे हम किस तरह से पहचान करेंगे इसके लिए मैं एक टिप सेर करेंगे हूं फ्रेंट्स हमारे पास काफी सारी ऐसे साड़िया होती है जो पुरानी हो आती है लेकिन उसे हम कट नहीं करना चाहते हैं उसे कट करके कुछ बनाना नहीं चाहते हैं तो आज में बिना कट किये हुए साडिक का एक 讓 IoT लí राई है की बता रहे हो जिसे बना कर आप इस्क्च सर्णा कर सकता है फ्रिंट्स चाय पती जош्छो हम डेली इसे पिर लादे में उसमें कलर मिला वारी तो इससे हम कैसे पहशाण करेंगे कि चाय पती में कलर मिला है और उसका हंडल टोड जाता है तुछरे हम किस तरह से रखे की कप हमारे सेफ नहीं है और उसके हंडल भी न तूटे तो उसके लिए मैं एक हैक्सार करें थे नगर strat कर दीर ना करते हुई वीडियो को शरूब करती हुए सबसे पहले हम प्रकप करें गोटको हम एक सब्सुसें करेंगे जिससे कि चार कंच हञ्डल कंधर शेले जायाएंगे जिससे से क्भक क्रें अकप के अंदर दूसरे कप के हैंडला चांडर सार्प के हैं वो चल में उसके कि कोई भी पूराना अप्राद कर सके में हैं और और वाम कॉंद करने kita अहुआ को टा करते हैं वह यहां तो 명 ornament सकते हैं या टेप से चिपका सकते हैं मैंने यहां इसे स्क्यूर करने के लिए रबर बैंड का इस्तिमाल किया है तो मैंने क्या किया है कि दो रबर बैंड लिया है इससे हम दो साइड से इस पे रबर बैंड लगा देंगे इसके बाद हम इस कप को अलमारी ज्रॉर या सोकेस म और कभी गलती से हाथ लगने से कप तूटने का भी डर नहीं रहेगा इस तरह से आपने कप को साफ और तूटने से बजा सकते हैं तो आई होप आपको ये teams पसंद इसके साथ में ही मैं अपने अगले टिप के और बढ़ती हूं मेरी अगली टिप जो है वह मिक्सर के चटनी जार को लेकर है हम अक्सर मिक्सर के चटनी जार का जादा इस्तमाल करते हैं क्योंकि इसमें थोड़ी क्वांटिटी में मसाला पीज जाता है और अक्सर हम थोड़ी quantity में ही आद्रक लेसुन को पीज पे हैं जिससे की क्या होता है कि इसका धार भी खराब हो जाता है और इसमें इसमें से लेसुन का एक hard smell भी आता है अब हम चाहते हैं कि इसका धार भी तेज हो जाए और इसके अंदर से लेशन का जो तेज़ स्मेल है वो भी निकल जा तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ी से चाइपती ले लेंगे अगरए आपके पास इतवाल किया चाय पती हो, तो उसे भी लेसकते हैं, मेरे पास अभी इस्ताइपती हो छाय पती नहीं था तो मैंने फ्रेश चाय पती की हाधा चमच ली है, इसके बाद हम क्या करेंगे इसमे निंबू को छिलके के साथ काट के डाल देंगे, अगर आपके पास चलके हो तो से भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास निम्बू ना हो तो आप इसमें एक चम्मच विनेगर डालते हैं, इसके बाद हम क्या करेंगे कि regular salt जो हुदा है, जिसे हम खाने में इस्तमाल करते हैं, उस सौल्ट का एक चम्मस मैंने मिक्सर में डाल दिया इसके बाद हम दवाई के खाली रैपर को लेंगे और इसे कट कर देंगे मेरे पास यह दवाई मैडिसिन का पुराना रैपर था था इसे हम चोटे-चोटे टुक्रे में कट करके मिक्सर में डाल दे रहें अगर आपके पस दवाई का रैपर नहों तो आप ऐलमुनियम फॉयल के भी छोटे-चोटे-चोटे टुक्रेस में डाल सकते हैं अगर दवाई का रैपर जो होता है तो मैंने सारे चीजों को रख दी अगर दाल कि जब हम इसे चलाएं तो इसमें मीडिया में रहे हैं जिससे कि यह mixi में चारु और अच्छी तरह से मिल जा और सारी चीज मिलकर इसके बद्भू को अटा है तो mixer में हम एक से दो बाड इससे चला लेंगे हुसके बाद में इससे मृस्ति पानी को धोरेंगे पहले टिप के लिए हम क्या करेंगे कि थोड़ी सी चाइपती हम अपने हाथ हेली पे लेंगे और चाइपती पर हम पानी डाल कर उसे इस तरह से उंगली से अपने हाथ हेली पे रगड़ेंगे ऐसा करने से अगर चाइपती में कलर होगा तो कलर तुरंत निकलके हमारे हथेली पर लग जाएगा मैंने इसे थोड़ी देर के लिए रब किया लेकिन इसमें से कलर नहीं निकल रहती इसे पता सेथा है कि इसमें कलर नहीं मिला हुआ है और दूसरी टिप को टेस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे कि एक लास या कप में पानी लेंगे पानी लेने के बाद इसमें हम क्या करेंगे कि थोड़ी सी चाइपती डालने के बादे से हम चमच से मिला देंगे और उसे हम थोड़ी देर के लिए रखनेंगे ऐसा गरने से अगर चायपती में कलर होगा तो चायपती का कलर जो है वो पानी में आ जाएगा और अगर कलर मिला रहेगा तो वो हलका रड हो जाएगा लेकिन हम दो मिनट के बाद देखते हैं कि इसका कलर जो है वो रड नहीं औरेंज हुआ है जो कि रियल चाय पत्ती का है तीसरा टेस्ट यह है कि आप इस चाय पत्ती के पानी को चक कर पता कर सकते हैं कि अगर इसमें चाय का टेस्ट आ रहा हो तो यह असली चाय पत्ती इसमें कलर नहीं मिला है तो इस तरह से आप अपने चाय पत्ती में मिलावट है कि नहीं चेक कर सक के लिए मैं एक टिप सेर कर लिए तो उसे क्या किजिए थोड़ा सा ब्लैक पेपर लेकर एक बॉल पानी में डालेंगे जो ब्लैक पेपर सॉलिड नीचे बैठा हुआ है वह तो रियल असली ब्लाक पर है, लेकिन जो ब्लाक पर ओपर पानी में तैड़ने लगेगा, उसमें से आप 3-4 भीज उठाकर कूट कर देख लेए, कूट कर देखने से आपको पता चल जागा कि इसमें कोई मिलावट है या तो आपको स्मेल करने से या छूने से पता चल जागा कि इसमें मिल आउट वाला है तो इस तरह से आप अपने ब्लैक पेपर को चक कर सकते हैं तो सबसे पहले मैंने क्या किया कि साड़ी को पुरा खोल लिया है साड़ी के किनारे को इस तरह से पकड़ लेंगे हम और हलका राउंड राउंड मोडते हुए इसे हम अपने हाथ के उपर इस तरह से लपेट लेंगे हम पगड़ी बनाते हैं उसी तरह से इससे थोड़ा हलका हलका रखते हुए हमें लपटना है ज्यादा टाइट नहीं करना है क्योंकि ज्यादा टाइट करेंगे तो साड़ी जो है वो slip करके गिर जाएगा तो इसे या तो आप नीजे फर्स पर रखकर बेट पर रखकर इस तरह से गोल कर लेंगे कि ये थोगा सा धिला रहे क्योंकि इसके सेंटर में हमें जगण चाहिए इसके बाद हम क्या करेंगे कि कोई भी पुरानी दॉपट्टा हो थोड़े डिजाइन वाला हो तो जाधा अच्छा होगा क्योंकि जब हम कुषन बनाएंगे तो डिजाइन वाला दूपट्टा रहता तो दिखने में अच्छा बारना दोप्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्स निछ आता मेरे पास एक पुडाना Facbies. वुरना तीजाइन वें तो मैंने कैया है Saya दोप्ट्टे को डबल फॉल्ड करके उसके पीछ में साड़ी कड़ा है है. इसके बार हम क्शेश के किनारे को चारोर से अर्थी तरह से पकड़ लेंगे ताकि हम इसे बीच वाले होल से दुसरी तरफ निकाल सकें साड़े दुपट्टे को हम इस तरह से पकड़ लेंगे और नीचे से हाथ डालती हुए जो बीच में होल है उस होल से हम दुपट्टे को इस पार्ट को दुसरी तरफ निकाल लें इसके बाद हम दोपट्टा को पलट लेंगे बहुत ही साउधानी से पलटेंगे ताक कि यह खुले नहीं इसके बाद हम क्या करेंगे कि इस पेर आप चाहेे तो गृट्रый उड्य जिन्डीय यह लगा सकते हैं या आप चाहे तो इस-पे गिट्टा बान सकते हैं मैंने यह रबर लगाया तो रबर थोड़ ठीला है और दुपट्टे का जो पाठे वो जादा है जिसके करण यह खुल जा रहा है तो इसलिए मैंने क्या किया है कि यह गाटर जो है इससे निकाल कर मैं पहले इस पर शोटे से रसी से नौट बांद लूगी ताकि यह सिक्य मेरी अगली टिक जो है अक्सर हमारे कीचन में हमारे सामने आती अक्सर क्या होता है कि जब भी हम दाल बनाते हैं तो दाल कूकर की उपर से जग की तरह निकल जाती है ऐसा इसलिए होता है कि सिटी वाला जो पार्ट होता है उसमें कुछ नो कुछ गंदगी फंस आती है तो के City कू निकाल कर उसे ब्रस साफ कर लेंगे और को कब का जो भी यह पार्ट है जिसमें हम विसल को लगाते हैं उसमें घंधिक साफ करने करेंगे एक सुई में धागा डाल के ले लेंगे, मैंने यहां बड़ी सुई लिये, क्योंकि छोटी सुई 20 में अटक सकती है, और उसमें धागा डाल लेना है ताकि अगर सुई अटके तो उसे धागे के हल्ग से आप खीच लेंगे, इसके बाद हम क्या करेंगे, किजसे अटके दाग कुकर का यहाल उसे भी मिस तरह से सौी डालकरिके पर्वा नीकल कर निकल जाए इस तरह से सौफ करल लेने के बाद हम सीटी को लगा देंगे यह इसने को परने के सीटी को लगा कर